यह होली हमारे हिंदु धर्म का मुख्य पर्व है बहुत बड़ा ही सुभ अउसर माना जाता है पर्व माना जाता है यह होली का भगवान की भक्ती कैसे सफल होती है इसका यह प्रत्यक्ष उदाहरण है प्रकार की भिगना बाधा हो तो जाकर के होली का पूजन करें परिक्रमा लगाएं और सारे दोशों के समन के लिए रोगों के समन के लिए सारे भोग समनष्ट हो जाते हैं हरे क्रिश्चना दोस्तों मेरे नाम हर्दीब दूआ तुसी देखरे हो लुद्याना लाइव सब नहीं सारे दर्श्काने लुद्या बहुत-बहुत मौबारका गोली ता मनाई जान दे लेकिने क्यों मनाई जान दे इस दे पिच्चे की महिमा है तो मेरा पंडित राम यग दुवेदी जी तो जै स्री आम सभी देश बाचियों की खोली के प्रब की बहुत बहुत सुभ कामनाएं यह होली हमारे हिंदू धरम का मुख्य पर्ब है बहुत बड़ा ही सुभ अवसर माना जाता है पर्व माना जाता है और तेवहार माना जाता है यह होली का भगवान की भक्ती कैसे सफल होती है इसका यह प्रत्यक्ष उदाहरन है बुराई अर्थात अंता करण में जो इर्षा होती है इर्षा तो सर्वत्र सफल होती है लेकिन भगवान के भक्तों की प्रती इर्षा सफल नहीं होती और वह हमेशा ही पराजित हो जाती है पराभूत हो जाती है हिरण कश्यपू अपने जीवन में भगवान नाराइन से द्रोह किया वह द्रोह भी जद्दपी अध्यात में द्रिष्टी से वो भगवान की इच्छा से था भगवान जब कोई लीला करना चाहते हैं हिरण कश्यप के चरित्र के माध्यम से अपनी पामन भक्ती और अपने नाम की महिमा को जनचन तक पहुचाने के लिए एक प्रत्यक्छ कारण बनाया हिरण कश्यप के पुत्र हुए साक्षात परमात्मा के ही स्वरूप भक्त प्रहलाद हिरण कश्यप ने अपने हाजन साधारण को ये कहा कि कोई नाराण का नाम नहीं लेगा जबकि भगवान आकर करके और ये उनके पुत्र उपे आते हैं और ये बताते हैं कि जीब का जन्म केबल भगवान की भक्ती के लिए ही होता है और जो हिरण कश्यप राम नाम की महिमा को राम नाम को जो जो बिरोध करता है तो भगवान ने ये बताया कि ये बिरोध की भावना भगवान के नाम के परती नहीं होनी चाहिए परमात्मा सरवत्त्र व्यापक है सबका रक्षक है और राम नाम लेने से ये एक उपलक्षण है केवल राम नाम नहीं नहीं जितने ही भगवान के नाम है सबका एक ही फल है उन्होंने भगवान की भक्ती की महराज प्रहलाज जी के उबदेशों के अनुसार उन्होंने भगवान की भक्ती की और भक्ती में जितनी हिरन कश्चप के बिचार की बाधाएं आईं उन सब को पार करते हुए अंततो गत्वा उन्होंने होलिका के रूप में प्रहलाद को कष्ट पहुँचाना चाया होलिका एक हिरन कश्चप की सरी से तो बहन है किन्त वह उसकी इर्षा का दूसरा रूप है इर्षा का अहंकार का दूसरा रूप है और वह अहंकार और इर्षा के स्वरूप जो होलिका है होलिका को हिरन कश्व ने कहा कि तुम प्रहलाद को अपने गोद में बैठा के जला दो प्रहलाद ने चैलेंज किया कि जो भगवान की नाम का आसरेण ग्रहन करते हैं जो भगवान की निश्चल भक्ती करते हैं कपट छोड़ करके भक्ती करते हैं जिनका संपून मनसा बाचा करमना अंताह करन भगवन नाम में है भगवान के सुरूप में है उसका कोई भी दोस कोई भी अस्तर कोई भी सस्तर और यहां तक की आदि भवतिक आद ध्यात्मिक है और अधि जगत में कोई भी कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता तो होलिका ने पहले प्रहलाद को मना किया कि तुम आज से भगवान की भगवान का नाम लेना बंद करो प्रहलाद ने कहा कि नहीं मुझे कोई डर नहीं है भगवान ही हमारी रक्षा करेंगे तो होलिका अपने आप में अगनी प्रगट की और होलिका तो जल गई जो हिरन कश्यप का अंकार होलिका के रूप में था इर्शा होलिका के रूप में है वह जल करके भस्म हो गई और जो भगवान के भक्ती के साक्षा सरूप हैं जिनका भक्ती ही अपना जीवन था भगवन नाम का समरण ही अपना जीवन था ऐसे प्रहलाद सुरच्छित बच ग उसके उपलक्ष में लोगों ने दूसरे दिन भगवान की इस महिमा के लिए बहुत उस्व मनाया बहुत उस्व जो लोगों ने उस्व मनाया वही उस्व आज तक चला आता है अर्थात किसी भी प्रकार की बिगन बाधा हो तो जाकर के होली का पूजन करें और परिक्रमा आरे रोग भोग सब नश्ट हो जाते हैं यह होली की महिमा है अर्थाद दूसर्ण पर इर्शा पर भगवान की भक्ती का बीजय है बहुत शुक्रिया जाते जाते एक बार से फिर से लुद्यान लागिके सबी दर्श्कों को होली की बहुत बहुत शुप कामने और मुबार कें सो कैमरा परसन एमी के साथ हर दीब दूसर्ण को दो इजाज़त हरे क्रिश्ना